प्रेशन के बारे में काफी लोगों के फोन कॉल समय आते रहते हैं क्यूंको नर्वस लगता है उदास लगता है सैड लगता है गिराशा लगती है और उसके बारे में वो प्रोफेशनल हेल्प जो है वो हमारे से लेते हैं काउंसिलिंग लेते हैं दवाईयां पुछते रहते हैं तो उसमें जनरल ट्रीट्मेंट क्या होना चाहिए या जनरली क्या करना चाहिए वो भी बताने वाला हूं तो आए हमारे चैनल में आपका स्वागत है मेरा नामें दॉक्टर दीपकेड़कर में मनोविकार सेख्ष्रो लोगों को जनरल आवादी में ये बिमारी लोगों को है इसमें होता क्या प्रमुक लक्षन इसमें होता है कि नर्वसनेस उदासिंता दुख लगना सैडनेस ठकान बहुत ठकान लगना कमजोरी लगना फिर बीच में विनाक कुछ वज़र रोना आना निराश अबाद हो जा है और उसके लिए मैं दोश्यों ऐसा समझना भूग नहीं लगना उससे वज़न कम हो जाना नीन नहीं लगना पुरे बदन में दर्थ काम में मन नहीं है खुद कुशी करने के विचार बार बार आते रहते हैं तो ऐसे सब लक्षन डिप्रेशन में दिखाए जैते हैं उसक होगा तो करना क्या है इसके लिए तो जब कोई भी व्यक्ति ऐसा दिखाए दता है अपने फैमिली में तो फैमिली मेंबर ने सबसे पहले उसको identify करना जरूए है किससको कुछ को कुछ तो इसको कंभी इलाज करना जरूए है डॉक्टर के बास ले चलो तो इसमें लिप इसके साथ-साथ आप Self Hypnosis सिखाते हो, Meditation उसको बताते हो, और Vitamin युक्त आहार, कोई Vitamins, ज्यादा suicidal thought है तो Shock Treatment, सबसे महत वगा है कि उसको Anti-Depression डेना जरूरी यह दबाई है, इसके साथ-साथ आम मांस उप्चार, सम्मोन उप्चार करते रहते हैं, और फिर उसको Tips देते हैं कि रोज अपने जिवन में क्या करें, ताकि वो Depression से जल्दी मुक्ती पाएंगा, तो कोईसी Tips है कि क्या करना चीए, नमबर एक हम बोलते कि लोगों से जिड़ो, जिनके साथ में आपका बहुत प्यार है, जो आपके उपर प्यार करते हैं, उनसे Connected रो, उनको Call करो, उनसे ब किया, तो बहुत ही अच्छा है, 40 मिनिट तक, फिर नकारात्मक बोलने का नहीं है, देखो हमारे Thoughts जो Negative है, उसके उपर मेरा Control नहीं है, मगर मेरे मुह से जो शब्द निकलते हैं, उसके उपर मेरा Control है, तो फिर मुह से नकारात्मक शब्द निकलना नहीं है, वो मैंने निक करते हैं, उसके पास में जाके मन पूरा खाली करते जाओ, फिर कोई Social Functions है, प्रोग्राम से, शादिया है, कोई Birthdays है, कहां से निमंत्रना है, वहाँ चले जाओ, कोई सारवेनिक उस्षव है, तो कोई मंदिर में किर्तन भजन है, कोई प्रभचन है, तो वहाँ चले जाओ, फिल्म देखो, अच्छी अपनी को लगती है, वो मुवी अच्छी देखना, दिप्रेस, जो मुवी है है और दिपकरन की गाहने सुनने का नहीं है, फिर जरूतमन जो लोग है, उनको साहेता करो, उनको help नेड़ी जो लोग है उनको, ऐसे लोगों की साहेता करो, के जो लो जो भी आप के लिए कर सकते वह करो, आपको तच्छा लगेगा, फिर नहीं कुछ हभी हैं आप शुरू कर सकते तो करो, हभी, रुच्छी जिसमें आपको है, हभी के रूप में करो, पिक्निक पिक्निक जाओ, कोई ट्रिप निकाल वह पिक्निक में जाओ, 8 घंटे नीन लोर 8 घंटे दीन आती नहीं है तो आप नीन की दवाई उससे में ले सकते है वैसे anti-depression medicine जो है उससे भी नीन आती रहती है तो यह हम करते हैं तो depression से पूरी मुक्ती हम पा सकते है depression का patient जो अच्छा हो सकता है और अपना जीवन अच्छा जी सकता है usually 3 से 4 हथे में एकदम clear cut फैदा होता है दवाई लेने का जब सवाल आता है तो कम से कम 6 से 9 मेने उसने दवाई लेना जरूरी है तो यदि करते हैं तो हर वैक्ती जो depressed है वो अपना जीवन अच्छी तरह से जी सकता है 10 से 15 प्रतिशत लोगों को depression है आपके आजू बाजू में ऐसे बहुत सारे लोगों की जो बोलती नहीं कि मैं depressed हूं मगर उनको कुछ ना कुछ मात्रा में depression है ये वीडियो इतना फैला दो इतना share करो ताकि थोड़ा भी depression किसी में होना तो वो ये करते रहता करेंगा ये ये चीजे जो मैंने बताया तो अच्छा जिवन जी पाएगा तो जरूर शेयर करो सब्सक्राइब करो हमारा चैनल लाइक करो और जो बेलायक होना था है उसके पर क्लिक करो ताकि मेरे वीडियो की notification आपको सबसे पहली बार आ जाएएगे हमारा मीजने सब के लिए मानसिक स्वास्ते वैसनमुक्त भारत हर एक को शक्तिशाली जीवन देना उसमें आपका भी हाथ लग जाएगा थैंक्स पर वाचिए